मेरे ख्याल में शादी को अब सनत का दर्जा दे देना चाहिए। आप पूछेंगे वो क्यों? भाई ज़रा खुद ही सोचिए, हमारी ज़िंदगी में क्या किसी और ओकेजन के साथ इतने लोगों का रोज़गार वाबस्ता है? शादियां ना होती तो टीवी के सोप्स के छः छः एपिसोड्स का क्या बनता? पॉप सिंगर्स की वीडियोस की थीम क्या होती? रिसालों के पहले दस पेजेस पे क्या तस्वीरें छपती? बजिया और हसीना मोइन के ड्रामों का इख्तिताम किस अंजाम पे होता? हमारी मॉडल्स मरमेड लहंगों के बजाय समर स्विम वेयर की मॉडलिंग करती। We just cannot imagine life without weddings. I hope you know what I mean. वैसे मेरी एक और तजवीज़ भी है, शादी को सनत का दर्जा देकर इसकी वजारत भी कायम की जा सकती है, ताकि हमारे बेकार पार्लियामेंटेरियंस को असेंबली में जमाइयाँ लेने के बजाय पोर्टफोलियोज थमाकर अपने अपने दफ्तरों में जमाइयाँ लेने का मौका दिया जा सकता है। खर साहब को अमूर इज़दवाज का वफाकी वज़ीर बनाया जाए। लाल हवेली के कुवारे को वफाकी वज़ीर बराए इंसदाद इज़दवाज मुकर्रर किया जाए। कशमाला तारिक को पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए एहतमाम इज़दवाज भी बनाया जा सकता है। और काजी हुसैन अहमद, अरे उनको तो महकमा निकाह तलाक का इंचार्ज बनाकर लॉन्ग मार्चेस का सिलसिला बंद किया जा सकता है। मेरे मुंह से शादी की बातें सुनकर कहीं आप लोग ये ना समझ बैठिएगा कि मैं शादी करने के बारे में सोच रही हूँ। दरअसल अभी अभी ज़ैनब की बेटी की शादी अटेंड करके आ रही हूँ। <laughs> What a fabulous function it was. You know Zainab, Mrs. Bandook Wala, my best friend. शादी से पहले कई दफ़ा ज़ैनब के फ़ोन आए कि नाजी आ जाओ, लड़के वाले आ रहे हैं, मेरी समधन से मिल लो, अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। समझ नहीं आता कि ये लड़के वाले और लड़की वाले दो ग्रुप्स किसने डिटर्मिन किए। सच पूछिए तो मेरा तो खून खौलता है। हमारे यहाँ आम रिवाज ये है कि लड़के वाले बर देखने और घर जांचने में पहल करें। उस लड़की को देखने जाएं जो अपना घर, अपना माहौल, अपने ख़ानदान को छोड़कर एक नए घर में बसने जा रही है। सच पूछिए तो मैं ये चाहती हूँ कि ये हक लड़की को मिलना चाहिए, क्योंकि उसने एक नए घर में जाकर आबाद होना है। कहाँ गई वो मुसावात की, बराबरी की बातें, हकूक की बातें? मेरा तो खून खौलता है। You know, I am a great believer of self determination. हक खुद इरादियत सिर्फ कश्मीर का नहीं, हर औरत का भी हक है।
माफ़ कीजिए, मैं भी क्या बातें ले बैठी। दरअसल मुझसे ज़्यादती बर्दाश्त नहीं होती, ना इनफरादी ना इज्तिमाई। I am a total believer of self determination. Do excuse me if I am sounding like a feminist today. दरअसल आज मेरे यहाँ मेहमान ही ऐसी आ रही हैं। She is an, an ex-minister of the Women Affairs and a great activist and advocate of women's rights. And to prove that, she moved out of a loveless marriage and chose to live with the man she preferred. That's my kind of a girl. I'm talking about Tehmina Daultana. Come on in, my dear. Oh, Tehmina, I'm so proud of you. और आज मैं इतनी खुश हूँ कि तुम मेरे यहाँ आई। मैं तो कब से आस लगाई बैठी थी, कब से तुम्हारी राह देख रही थी। इतनी देर क्यों लगा दी आने आने में? बहुत मसरूफ़ रही क्या पिछले दिनों?
हाँ, पिछले दिनों कुछ मसरूफ़ ही रही। कुछ इलेक्शंस थे हमारे कंस्टिट्यूंसी में, फिर उसके बाद जितना बड़ा डिज़ास्टर हुआ, फिर उस वक्त उसके बाद उधर जाना पड़ा, तो हालात ही ऐसे थे मैं आ नहीं सकी। मगर यकीन माने मुझे भी इतनी ही ख्वाहिश थी आपको मिलने के लिए।
Hi Tehmina, thank you so much. और तुम भी सोच रही होगी कि आज बेगम साहिबा को क्या हो गया है, बहुत ओवर ड्रेस लग रही हूँ ना। नहीं, असल में मैं एक शादी में गई हुई थी and I tell you these शादीज and marriages, I am quite fed up and tired of going to them. ना ना करते भी खाना पड़ जाता है और बदहज़मी हो जाती है। तुम सुनाओ, आजकल कौन सी डाइट पर हो? एटकिंस, मायामी बीच या स्कार्सडेल?
<laughs> मैंने तो डाइट कब से छोड़ दी।
हाय, बड़ा अच्छा किया।
<laughs> डाइट क्या करूँ, ये पता ही नहीं चलता कि सुबह मैं किधर हूँ शाम किधर हूँ।
बिल्कुल सही।
हर वक्त तो ट्रैवल करती रहती हूँ। डाइटिंग का फूड तो ले लेके फिरना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। मगर यकीन माने इस डाइटिंग की क्या बात कर रहे हैं, once you go to the northern areas आप सब कुछ भूल जाते हैं और उस वक्त दिल करता है कि जो आप खा रहे हैं वो भी उठा के सब कुछ उनको दे दें।
हाय तम,
इतने पोजीशन ख़राब है। यकीन माने एक it was a very sad thing कि एक माँ वहाँ पर लिटरली वो पागल हो गई है और उसके हाथ में वो कागज़ था जो कागज़ उसके बच्चे के हाथ से मिला। उस कागज़ पे बच्चा रोज़ एक डेट लिखता था और कहता था आज मेरी माँ नहीं आई, और फिर वो बेहोश हो जाता था। फिर पता नहीं उसको होश आती थी, वो दूसरे दिन की तारीख लिखता था और फिर कहता था आज भी मेरी माँ मेरे लिए ना खाना लेके आई ना आई है। और फिर तीसरे दिन की तारीख लिखी गई और उसके बाद कोई तारीख नहीं लिखी गई।
हाय
और वो माँ पागल होके हर तरफ जा रही थी और कह रही थी कि बेटा मैं तो आती थी मगर आपको उसमें से कौन निकालता, मैं तो रोज़ आपके लिए आती थी और खाना लेके आती थी। जब आप ये रियलिटी को देखें और दूसरी तरफ एक और दुनिया है जिसको, जिस तरह आप कह रहे हैं डाइटिंग की बातें, जिस तरह आप कहते हैं, हमें तो ना कपड़े अब याद रहे हैं, बीइंग इन एक पॉलिटिक्स में जाके इंसान बिल्कुल तब्दील हो जाता है क्योंकि आप सबके साथ मिलते हैं और फिर कई दफ़ा आप भूल जाते हैं कि आप कितने खूबसूरत खूबसूरत घरों में रहते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि छः बाय आठ फुट के कमरे में कई दफ़ा दस और बारह लोग फैमिली के रहते हैं? ये चीज़ें जब आदमी देखता है तो उसके अंदर ख़ुद ब खुद एक तब्दीली आ जाती है।
मुझे ये बताओ, can I call you Tammo? You can call me Nazi.
<laughs> Yes, you can call me that.
हाय, मैंने इसलिए पूछ लिया कि वो चंदी आई हुई थी, you know Mrs Fakhar Imam, मैंने उसको चंदी कहा तो बुरा मान गई।
<laughs> हाँ हाँ।
अब खुद ही सोचो, अगर मैं उसको कहती Begum Syeda Abida Hussain of Jhang, ex-ambassador to the United States of America, minister this, blah, blah, blah. I mean, what a mouthful. Titles ही याद करते करते, oh my God, it would have given me a headache.
<laughs> All right, but uh, um, she left our party and uh, हमारी पार्टी में तो now there are those people who can face the struggle.
How do you get on with Chandi? Hmm.
She left our party at the time when we were in power.
मुझे ये बताओ कि अभी हम गुफ्तगू का रुख थोड़ा सा बदलते हैं। You were minister for women's affairs also. मुझे बताओ तम्मो कि हमारे मुल्क में ख़वातीन के क्या मसाइल हैं?
हमारे ख़वातीन के मसाइल हैं भी और इतने नहीं भी हैं। हम इसको प्रोपगेट बहुत करते हैं। जो औरत ये सोच लेती है कि मैंने अपने हकूक़ के मुताबिक रहना है, और हक ये का ये मतलब नहीं होता कि दूसरों के हक छीनना। हक का मतलब होता है हक और ज़िम्मेवारी साथ साथ चलते हैं। अगर आप हक लेते हैं तो आपको ज़िम्मेवारी भी अपनी पूरी अदा करनी है। उस चीज़ को अगर आप देखें तो आपके पास हर हर एवेन्यू खुला है। अगर आप सिर्फ बैठ के ये कहें कि जी मुझे कोई हक नहीं मिल रहा और अपने हकूक़ के लिए कोशिश ना करें, तो जब तक बच्चा नहीं रोता माँ भी दूध नहीं देती। आपको अगर अपने हक चाहिए तो आपको उसके लिए हिम्मत करनी पड़ेगी। कहते जी मियाँ, मैं मैं कहती हूँ हमारे देहात में भी औरतें कॉटन पिकिंग भी करती हैं, चारा भी काट के खिला रही होती हैं, घर का खाना भी बना रही होती हैं। खावंद आता है उसको भी मेक श्योर करती हैं कि उसको प्रॉपरली हो, मगर अगर वो कोई औरत बिल्कुल हिम्मत ही ना करे तो दबाते हैं खावंद।
तब तो उस वक्त से खावंद मियाँ मियाँ खावंद बोले जा रही हो, मेरा तो दिल इतना दुख रहा है, मेरे बड़े मसाइल हैं और सबसे बड़ा मसला यह अकेलापन है, इस घर में अकेली रहती हूँ। तुम्हारे तो शौहर भी हैं, बच्चे भी हैं, बच्चों की सुनाओ कैसे हैं?
मेरे बच्चे बिल्कुल ठीक है, मेरे दो बेटे हैं, दो प्यारी प्यारी, माशाल्लाह अब तो तीस तीस साल के।
कितने बड़े बड़े हो गए माशाल्लाह? माशाल्लाह। एंड बेटियाँ?
अब बेटियां कोई नहीं,
बेटियाँ कोई नहीं है, जस्ट have to sons. तो उनको सियासत में लाने का कोई इरादा नहीं?
टू सन्स।
कोई नाजिम वाजिम ही बनवा दो।
अगर उनका दिल करे तो बन जाए।
But are they interested in politics?
Ah, one is, no, the other one is not. Uh, the other one is in business. And I've got two lovely daughter-in-laws and two lovely grandchildren. And it's beautiful.
मैंने सुना है कि तुमने अपने मियाँ को खड़ा किया था तहसील नाजिम बनवाने के लिए अपनी ही कॉन्स्टिट्यूएंसी से, बट he couldn't win.
हाँ,
वो क्या हुआ?
It is not he could not win.
Hmm
It is कि उनको जीतने नहीं दिया गया। आप सोचें, यूसीज 26 यूसीज में से 19 यूसी मैं जीतती हूँ और 19 यूसी जीतने के बाद तहसील नाजिम नहीं बन सकते, तो क्या नज़र आता है?
हम्म हम्म हम्म
आप सोचें, एक औरत काउंसलर मेरे पास आई और मैंने अमेरिकन पॉलिटिकल ऑफिसर को भी वहाँ बुलाया और आ, मैंने उनके सामने ये सब कुछ हुआ।
हम्म
वो औरत आके मुझे कहती है, बीबी ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮੈਨੂੰ कह रहे कि मैं दूसरे ज़िले ਵਿੱਚ जाके डकैती की है और उसके खिलाफ मेरे ਉੱਤੇ एफ आई आर ਕੱਟੇ जा रही है। मैं तो इस ज़िले डकैती नहीं कर सकती, दूसरे ज़िले डकैती करके मैं किस तरह आ सकती।
Oh God.
तो मतलब है कि वोट दो तो एफ आई आर नहीं होगी, वोट नहीं दोगे तो एफ आई आर कटेगी।
Hmm hmm hmm
हाँ, आपको पता है जिस तरह की अब ये तरीके से चेंजिंग ऑफ रिजल्ट्स जो ये करते हैं, ये पूरे सिस्टम में लोगों को अब फेथ ही नहीं रहा, ट्रस्ट ही नहीं रहा। जब एतबार ही नहीं रहेगा तो सिस्टम तबाह हो जाएगा। हमें चाहिए कि वापस इस सिस्टम में एतबार लाएं, वो और वो तब हो सकता है अगर जहां इंसान वोट डालना चाहे वहां डाले। ये नहीं कि पुलिस के जोर पर हर काउंसलर के पास एसएचओ गया है, हर नाजिम को एसपी ने बुला के कहा है कि आपने उधर वोट डालना है। ये तो हालात है।
I can imagine. You know, I'm such a great advocate myself of people's empowerment and especially women's empowerment. तुम women's affair की minister थी. How come you did not work या कोशिश की भी, but you were not very successful in getting the हुदूद law um, को रिपील करवाने में तुम कामयाब नहीं हो सकी थी।
नहीं, मैं
और if I remember correctly, तुम खुद भी इसकी शिकार बनी हो, तुम पर भी हदूद का केस रजिस्टर किया गया था।
आ, सही आप कहते हैं।
एक नाग की तरह ये लॉ कितनी औरतों की ज़िंदगियां तबाह करता हुआ चला गया।
मैं आपको बताऊं जी, ये हदूद लॉ जो सा है उसकी मैंने कमेटी बनाई थी और उसमें हमने चाहा कि बैठ के डिस्कस करें, बट अफसोस हमारी गवर्नमेंट ही नहीं रही। मगर उसके लिए मैंने क्राइसिस सेंटर्स बनाए थे जो अभी तक चल रहे हैं। और वो क्राइसिस सेंटर्स ये थे कि अगर औरत किसी पर कोई ज़्यादती होती है तो वो कहीं तो जाए, थाने से जाते वो घबराती है। सो वो क्राइसिस सेंटर नॉन गवर्नमेंटल और एनजीओज़ को मैंने बीच में इन्वॉल्व करके किया था, सो that एक रास्ता खुले, people start talking about it. इसी ये टैबोज हैं जिनके साथ हमें लिव करना है और इतनी जल्दी इनसे जान नहीं छूटे, मगर उसका देखना है क्या बेहतर है। कानून ना एक दिन में बनना चाहिए ना एक दिन में ख़त्म होना चाहिए। अच्छा हो या बुरा डिस्कस करें, उसको देखें और फिर वो कानून बनाएं जो हमारे माशरे के लिए अच्छा हो। रिलीजन को भी हमें अपने साथ लेके चलना है, मगर हमारा रिलीजन तो हमें पूरे हक देता है। जब औरत को कोई हक नहीं था तो इस्लाम ने उसको वोट, उसको equal as a human being हक दिया, हक दिया ज़िंदा रहने का, उसको प्रॉपर्टी का हक दिया, उसको हर तरीके से काम करने का औरत को हक दिया। ये तो ए, हमारा माशरा है जो हमसे वो हक खींचता है, मगर इंशाल्लाह हम फाइटर हैं।
I know, and I have full faith in you.
Nazi, हाँ हाँ।
I have full faith in you. मैं भूली नहीं 1995 के वो प्रोसेशंस जब लाठी चार्ज हुए, तुम्हारे सिर पे भी uh, लाठियां पड़ी, you had your uh, blood running down your uh, forehead.
हाँ जी बिल्कुल, निशान भी वही है।
मुझे अभी तक नहीं भूले वो दिन। And I know that you're a fighter. जब एम्पावर्ड वुमेन की बात होती है तो I remember Sonia ने मुझे बुला भेजा, दिल्ली गई सोनिया से मिलने के लिए, बहुत अच्छी है, बहुत ख्याल करती है मेरा। <laughs> And she was so happy to see me that she had given me away in Shah Rukh's protective protective custody. <laughs> तुमने भी तो पुलिस कस्टडी के अंदर बड़े दिन गुजारे। I'm sure कि तुम्हें उतना मजा नहीं आया होगा जितना मुझे शाहरुख के साथ आया था। But tell me about your days in the police custody. How was it?
नौ दफ़ा मुझे जेल में डाला है और एक वक्त जो शुरू में पहली दफ़ा हमें अंदर, मैं भी थी, जावेद हाशमी, और जावेद हाशमी तो बेचारा गरीब अब दो साल हो गए, दो साल से अंदर है। मगर आप सोचें कि वहाँ पर हमारे कपड़े नहीं आने दिए। मुझे याद है एक जोड़ा मैं धोती थी और एक सुखाती थी, और अभी तक मैंने वो जोड़ा रखा हुआ है और मैंने अपने बच्चों को दिखाना है और अपने ग्रैंड चिल्ड्रन को दिखाऊंगी, अपने मुल्क के बच्चों को दिखाऊंगी कि ये वो जोड़ा है जो मैं एक धोती थी और एक पहनती थी, और अब वो उसके पीसेस हुए हुए थे। चौथा महीना गुजरा ना, धो धो के उसके पीसेस हुए हुए थे, मगर मेरे पास और था ही नहीं। उन्होंने कपड़े हमारे रोक दिए। अंदर मैं खुद और मुशक्ति मेरे साथ औरतें होती थी, हम अंदर से खाना बनाते थे डब्बों में डाल के। कई दफ़ा नमक नहीं होती थी, मिर्च नहीं होती थी, अचार का डब्बा मैंने रखा होता था, बीच में थोड़ी सी अचार डालना। तो इन लोगों को, साद रफ़ीक को, जावेद हाशमी को, मेरा मियाँ को भी उन्होंने अंदर कर लिया था। इन सबको छोटे छोटे डब्बे बना के दो दो रोटियां रख के इनको मैं भेजा करती थी।
अच्छा मुझे बताओ, वफा करना और दोस्ती निभाना तो कोई तुमसे सीखे। लेकिन मुझे ये बताओ कि what what was the deal that the government and मियाँ साहब, योर कायद, जो स्ट्राइक की उन्होंने, I want to know about that deal.
कौन सी डील?
जिस डील के तहत वो सऊदी अरेबिया गए।
अच्छा, मुझे एक छोटी सी बात बताएं,
हम्म हम्म
जब इंसान जेल में होता है और एक कैदी होता है, क्या वो डील कर सकता है?
हम्म
मैं खुद वहाँ पर थी इस्लामाबाद जब इन सबको ले जाया गया। बेगम कुलसूम नवाज साहिबा और उनकी इंटायर फैमिली, ख़वातीन जो थी वो इस्लामाबाद में थी, उनको कहा गया आप वहीं रुके। शहबाज शरीफ को आ, कराची से लाया गया, मियाँ नवाज शरीफ को अटक से लाया गया, और फिर इन सब को उठा के हमें उसी घर में बंद कर दिया गया जौन सा हमारा मुस्लिम लीग हाउस था। हमें कहा आप बाहर नहीं आ सकते। वहाँ मैं थी, जावेद हाशमी था, इकबाल झगड़ा था, और भी हम काफ़ी लोग थे। हम वहाँ पर, हमें वहाँ बंद कर दिया कि आप बाहर नहीं आ सकते जब तक ये नहीं जाएंगे। इन सबको उठा के एयरपोर्ट ले जाया गया। चार बजे प्लेन ने जाना था, पता ये चला ग्यारह बजे तक, क्योंकि हमें बाहर नहीं निकलने दे रहे थे, ग्यारह बजे तक जी फ्लाइट नहीं गई। मालूम हमें ये पड़ा कि मियाँ नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ ने इनकार कर दिया जाने से। फिर पता नहीं किस तरह उनको उठा के उस प्लेन में फेंका गया और उनको ले जाया गया। आपको पता है शहबाज शरीफ साहब आना चाहते थे, और जब वो आए, यकीन मानो नाजी, हद होती है हालात की।
हम्म
मैं आराम से कोई काम कर रही थी, मुझे बाहर वहाँ से पता चला आपके घर में रेड हुआ, वहीं से मैं गायब हुई। और तीन चार दिन मैंने कहा जी जिस दिन शहबाज शरीफ ने आना है I want to be there, तो मुझे कहीं और जाके रहना पड़ा तीन चार दिन। और यकीन माने ना कपड़े ना कुछ, इतनी मुश्किल से अब मेरा तो साइज ही ऐसा कि हर बंदे के पास है ही नहीं।
लेकिन तम्मो, तुम कहती हो कि डील नहीं हुई। All I know is that one minute Nawaz was in the death cell, the next minute he was a royal guest. ये डील था, मुआवजा था, क्या था, मेरी समझ में नहीं आता।
नहीं भाई, खौफ खुदा की कुदरत से होना चाहिए, इंसान से नहीं। और मैं एक चीज़ बताऊं, ये एक अफसोस की बात है कि आज पासपोर्ट इतनी देर बाद इसलिए दिया गया है मियाँ साहब को कि उनका बेटा बीमार है और उसके इलाज के लिए, और उस पासपोर्ट में एक चेक है कि आप वापस पाकिस्तान नहीं आ सकते। दो वक्त का चीफ मिनिस्टर, दो वक्त का प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान का शहरी अपने मुल्क नहीं आ सकते।
अच्छा मुझे ये बताओ कि तुम लंदन जा रही हो उनसे मिलने के नहीं?
क्यों नहीं जाऊंगी?
हाँ, ऐसा करेंगे, साथ चलेंगे दोनों इकट्ठी। You can stay in my Park Lane वाला पेंट हाउस।
चलो okay, that will be nice.
ठीक है, I would love to go with you. मुझे जहाँ तक याद पड़ता है तुम्हारा जहाज भी हाईजैक करने की कोशिश की गई थी,
Hijack तो मुझे किया गया,
P K three five six if I remember the flight number correctly.
Yes, उसको भाई हद होती है।
उसकी कहानी सुनाओ मुझे, वो क्या हुआ था?
मेरा एक्सीडेंट हुआ, मैं सख्त बीमार थी और मुझे ब्रोंकाइटिस हो गया, मैं डॉक्टर के पास गई, उसने मुझे सात दिन बेड रेस्ट दिया।
हम्म?
मैंने डॉक्टर साहब को हंस के कहा, मैंने कहा डॉक्टर साहब सात दिन बेड रेस्ट ज़रूर करूँगी, खिताब हुआ तो वो तो मैंने ज़रूर वहाँ जाना है असेंबली में। अब मैंने सोचा, और मुझे, मैं बताना नहीं चाहती किस किस के मुझे फ़ोन आए कि बीबी बेहतर है आपके लिए, आप बीमार हैं, हम नहीं चाहते आपको तकलीफ़ देना, बेहतर है कि आप मत वहाँ जाएं।
बताओ किसने कहा ये सब कुछ? मेरे ड्राइंग रूम में बैठी हो, सीधा कर दूंगी सबको।
ये नहीं मैं बात, नहीं नहीं बिल्कुल <laughs> आप कर भी सकती हो, आ इस मामले में मुझसे ज़्यादा स्ट्रांग हो, आप कर भी सकते हो।
हाँ मैं कर भी सकती हूँ। हम्म।
हमें तो उठाते जेल फेंकते, नौ दफ़ा जेल का दरवाज़ा देख चुकी हूँ।
हाय मेरी जान, हाय मेरी जान।
अच्छा, तो आप सोचो कि वहाँ पर मैंने किसी को नहीं बताया क्योंकि सबको पता था मैं बीमार हूँ। मेरे मियाँ ने रोका, बिल्कुल नहीं तुमने जाना। मेरे बच्चों ने कहा कि नहीं तुम बहुत बीमार हो। मैंने फिर किसी को भी नहीं बताया। मुझे डर था कि जब जिन लोगों के फ़ोन मुझे आ रहे हैं, अगर उनको पता चल गया तो वो तो मुझे अभी यहीं अरेस्ट करवा देंगे। सो मैंने कहा कि ठीक है मैं नहीं जाऊंगी, मगर मैंने पूरा प्रोग्राम चॉक आउट कर दिया। मैंने किसी को कहा कि किसी और नाम से कार्ड निकलवा दें पीआईए का। बड़े अच्छे थे, उन्होंने मेरा कार्ड निकलवा दिया किसी और नाम से। मगर घर में मैंने कहा कि अगर हम मैं गई, अभी तो मेरी तबीयत ठीक नहीं, सुबह बताऊंगी ड्राइवर को कहा, तो हम बाय कार जाएंगे। पूरा प्रोग्राम बाय कार का, मगर मैं एयरपोर्ट पहुंच गई। जब एयरपोर्ट पहुंची तो कार्ड मेरा निकला हुआ था। फ्लाइट इस्लामाबाद पहुंची तो दरवाजे नहीं खुले। उन्होंने कहा जी बाहर वीआईपी मूवमेंट है। पाँच मिनट तो मैं रुक गई। उसके बाद हिराद साहब जो उस वक़्त के पार्लिमानी मिनिस्टर थे, उनको मैंने कहा हम तो ठहरे ऑपोजिशन में, हम तो वीआईपी नहीं हैं, मगर आप तो वीआईपी हैं और मिनिस्टर हैं, पार्लियामेंट में एड्रेस होना है तो दरवाज़ा खुलवाएं, आप खुलवा सकते हैं। वो पाँच मिनट की जगह एक घंटा लगा दिया। कुछ देर तो हम लोग खामोश है। उसके बाद मैंने कहा मुझे समझ आ रही है ये क्या हो रहा है। कुछ हुकूमती लोग भी वहाँ थे, उनको मैंने साथ मिलाया। मैंने कहा कितनी बुरी बात है कि इन्होंने दरवाजे बंद कर दिए हैं। एक मेरा हाथ उस वक्त टूटा हुआ था, प्लस्तर में था, मगर दूसरा हाथ ठीक था। इसी हाथ से मैंने ज़ोर ज़ोर से कॉकपिट पे मारा और मैंने उनको कहा कि दरवाज़ा खोले, मगर ना पायलट बाहर निकला ना दरवाज़ा खुला। जब देखा हंगामा बढ़ गया तो एकदम आवाज़ आई, fasten seat belts, we are leaving for Destination unknown.
Oh my God, that actually happened?
That actually happened.
My God.
मैं ज़ोर ज़ोर से वहाँ शोर मचा रही थी, मुझे पता है ये मेरी वजह से आप कर रहे हैं, आप यूँ करें, ये सबको परेशान ना करें, मुझे एक शख्स को आप अरेस्ट कर लें और दूसरे सबको जाने दें, सारे प्लेन को आपने परेशान किया हुआ। मगर we left. रास्ते में हमें बताया गया कि हम पेशावर जा रहे हैं और मैंने अपने मोबाइल से अपनी पार्टी को बता दिया कि हम पेशावर जा रहे हैं। आगे से झगड़ा साहब पहुंचे हुए पेशावर एयरपोर्ट पे, मगर जब हम उतरे हैं तो वहाँ पर एंटी एयरक्राफ्ट गन्स लगी हुई थी।
Oh my God Tammo, I mean ऐसा तो हॉलीवुड की फिल्मों में भी, भी नहीं होता। तो मुझे ये बताओ कि तुम असेंबली के सेशन में पहुंचना चाहती थी और मैं बहुत अच्छी तरह जानती हूँ कि तुम क्यों पहुंचना चाहती थी। Who can forget those episodes? Tehmina Daultana throwing her dupatta and making the speaker wear chudiyan in the National Assembly. तुम तो जानती हो ना कि तुम्हें असेंबली की मलका जज्बात कहा जाता है।
अच्छा, मुझे ये नहीं पता था, आपने बता दिया। हम जब वोट मांगने के लिए जाते हैं हमारे लिए बहुत आसान होता है, हमें सब बातें सुननी पड़ती हैं, वो भी बातें सुनना पड़ती हैं जो हमें नहीं पसंद होती। अगर अपने आप को अवामी कहते हैं तो face it. If he says he is a brave man, then he should face the assembly. And today even I challenge him, if you are such a brave man, दो साल गुजर गए हैं, आप नहीं आए, आइए असेंबली में, let's see how you can face.
तुम्हारी बातें सुनकर मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे तुम्हारी ज़िंदगी की कहानी पिंकी से बहुत मिलती है। You know Pinky, I am talking about Benazir. तुमने क्यों नहीं उसकी पार्टी ज्वाइन करने का फैसला किया? I mean it was a party, you such a feminist and headed by a woman. Why did you opt not to join her party?
Uh, Bibi is a very fine lady. I have a lot of respect for her.
Hmm.
But I am by birth a Muslim Leaguer.
Okay.
And uh, I believe in Quaid-e-Azam.
Hmm.
I believe uh, in the struggle of Muslim League to make this country.
Hmm.
And I believe in the leadership of Mian Nawaz Sharif.
Hmm. Hmm.
मैं ये ट्रूली फील करती हूँ कि if anybody has a vision जो इस पाकिस्तान को सही सिमत की तरफ ले जा सकते हैं, मियाँ साहब लेके।
Hmm. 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 अभी तुमने बात की पाकिस्तान मुस्लिम लीग की, कायदे आज़म की पाकिस्तान मुस्लिम लीग की, लेकिन वो तो इतने टुकड़ों में बट गई है तम्मो, इतने टुकड़ों में। Which faction is the actual faction जो कायदे आज़म के मिशन को आगे लेकर जाएगी?
एक्चुअल फैक्शन वो होता है जिसके साथ लोग होते हैं। वो फैक्शंस एक्चुअल नहीं होते जो वक्त के हुक्मरान अपनी ज़ात के लिए बनाते हैं, बिकॉज वो तो बनते भी उन्हीं के साथ हैं। अयूब का खान साथ कन्वेंशन मुस्लिम लीग बनी, उन्हीं के साथ ख़त्म हो गई। आम आदमी को अगर रिलीफ नहीं है, उसके लिए हम कुछ ना इंसाफ नहीं कर सकते, जस्टिस नहीं दे सकते, उसको दो वक्त की रोटी नहीं दे सकते, हमें यहाँ बैठने का हक नहीं।
आइंदा कभी वोट मांगने में प्रॉब्लम हो तो मुझे साथ लेके चली जाना, वोट और नोट समेटने में तो मेरा कोई जवाब ही नहीं।
अब मेरा ख्याल मेरा ख्याल है।
ये इस बारे में मैं, मुझे पक्का वादा दे दो, पक्का वादा दे देना।
And I'm totally on your side now. पक्का वादा Tammo, any time you want, Nazi will be standing right besides you. That's a promise. अच्छा, मेरे घर आई, मेरे ड्राइंग रूम में आई, तम्मो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं पार्लियामेंट हाउस में आ गई हूँ, पार्लियामेंट में बैठी हुई हूँ। चलो बात करो, कुछ मोड़ते खाना पका लेती हो?
ऑफ कोर्स पकाती हूँ,
मैंने तो बड़ी रोटियां पका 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 कर भेजी जेल में, नवाज को, शहबाज को। तुमने नहीं पका पका के खिलाए खाने उनको?
मैं तो खुद भी जेलों में रही हूँ, मगर खाना पकाना मेरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट नहीं है।
नहीं है।
नहीं, पका लेती हूँ बट स्ट्रॉन्ग पॉइंट नहीं है।
<laughs>
एक वक्त बड़ा पकाया है,
अच्छा मुझे बताओ, मौसीकी सुनने का शौक है कि नहीं?
थोड़ा बहुत ही सुनती हूँ, टाइम कहाँ होता है। नाजी
हाय, तो गाड़ी में चलते फिरते कैसेट लगा लिया करो। I have lots of cassettes, I give them to you. हमारे पाकिस्तानी बच्चे बड़ा अच्छा म्यूजिक बजा रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, बहुत अच्छा बजाते हैं, मगर पता नहीं कुछ लाइफ ही ऐसी है।
और मैं तुम्हारी बातों में ऐसी गुम हो गई कि भूल ही गई कि मैंने आज तुम्हारे ख्याल से एक बहुत ही टैलेंटेड गुलकार को यहाँ दावत दे रखी है।
हाँ,
नाम सुनोगी तो तुम भी खुश हो जाओगी।
that's very nice.
Come right in, Ali Azmat. Tammo, I am so happy, I am so happy. आज मेरे दो दो पसंदीदा लोग मेरे ड्राइंग रूम में आए हुए हैं, two of my favourite, most favourite people. और अली, मैं हर किसी को कहती नहीं हूँ, तुम्हें कह रही हूँ, तुम्हारा गाना, तुम्हारी मौसीकी मुझे बहुत पसंद है।
बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया।
क्या मसरूफियात हैं आजकल?
आजकल तो बिल्कुल कोई मसरूफियात नहीं है एक्चुअली, uh, बस गाने लिखे जा रहे हैं।
हाय, मुझे बताया होता, मसरूफ कर देती तुम्हें।
बस uh, ऐसी मसरूफियत से थोड़ा सा मैं बचता ही हूँ।
<laughs> tehmina daultana को तो जानते होगे।
जी बिल्कुल जानता हूँ इनको, कौन नहीं जानता।
And Tehmina, you know Ali.
Of course, of course,
You know, आज मेरे सुबह का आगाज़ बहुत मज़ेदार तरीके से हुआ। सुबह सुबह उठी तो तीन फूल मेरे घर पहुंच गए। ये वाला चौधरी एतज़ाज़ एहसन ने भेजा, you know एजी। ये वाला मखदूम साहब ने भेजा, और ये तीसरे वाला छोड़ो, नहीं बता सकती। ये फूल तुम्हारे लिए
thank you.
और अली, ये फूल तुम्हारे लिए, संभाल के रखना।
ये येलो फूल जो है तो एनिमोसिटी का निशान नहीं होता?
मैं इन कलर्स वलर्स को नहीं मानती।
<laughs> It's matching your shirt.
<laughs> Okay, that's great. Thank you.
अच्छा सुनाओ मुझे, एक बात का क्रेडिट मैं अली को ज़रूर दूंगी।
अच्छा,
मैं हमेशा रोती थी, लोगों के सामने जाके शिकायत करती थी कि मुझे आज तक ना कहना नहीं आया। इसका गाना सुना, ना रे ना, तब से ना कहना आसान हो गया है। But what a fabulous song and what a fabulous video.
Thank you very much.
What was the inspiration behind that song?
Well, the inspiration uh, basically is life, really. Uh, fact of the matter is that we go through life every day wanting things and longing for things, and then eventually those things comes to us, and then we're like, oh, we didn't really want this after all. And so it's basically It's, you know, it's saying that you want something so badly, and when you get it, you're like, I, I, did I ever want it in, to begin with? The gist of the song is to begin with like that. The video, on the other hand, Saqib Malik came up with the idea. I didn't have nothing to do with it. I thought it was a brilliant idea. It's as much as you want anything else, you would love life and would want life. And his concept was that there's a man who's dying and he wants life as badly as he d- doesn't want it. So, and through that um, moment of dying or going through that trauma, he sees all his broken dreams, uh, his life, you know, goes through him in a in a juxtapose, in a dreamy sequence, and he realizes that if I choose life, is that going to be worth it or not?
ਲੇਕਿਨ ਮੁੰਡਿਆ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਣਾ।
ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲ ਲੈਣਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ।
He speaks such wonderful Punjabi, इतनी अच्छी पंजाबी बोलता है। अच्छा, जोक्स असाइड, मुझे एक बात बताओ कि तुम्हारे वीडियो के अंदर तुम मर गए थे, अली ज़फ़र का वीडियो देखा, वो दलदल में फंस रहा था। Pop
मैं मरा नहीं, मैं तो एंड पे बच जाता हूँ। Basically that's the that's the end result that I actually come alive, come back to life.
back to life. Talking of life, Ali, how has your life changed after becoming such a successful, rich star in this country?
Well, rich I don't know about, uh, but uh, success,
Come on, Ali, I'm not from the income tax department. You're sitting in my drawing room.
even if you were, I mean, I would, I, I pay my taxes, so I have nothing to fear.
<laughs>
Uh, you know, that's something that we always, we always thought, just keep your life clean, you know, so nobody can raise fingers at you.
Yes, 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 it's
And uh, it just works, works out better that way. But success, success again, uh, if you talk about money, success, I think it's all relative. Uh, from, uh, if, if, if you ask me, I've been doing this for 18 years or so. तो 18 साल में, uh, 18 साल की जो सक्सेस है वो रिलेटिव है, because I mean if I was successful for 2 years or 3 years और फॉर फॉर इंस्टेंस कि 6 साल पहले स्ट्रगल की या 12 साल पहले स्ट्रगल की और उसके बाद अगर अगले 6 साल बेहतर हो गए हैं तो you know success is relative. So we always have to struggle from point we stand. जहाँ पे हम खड़े हुए हमें तो स्ट्रगल ही लग रही है, लोग उसको गेज करते हैं सक्सेस, हम भी उसको सक्सेस ही गेज करते हैं because हम उसको अभी तक कर रहे हैं। तो that's that's success in its own right कि आप जो काम कर रहे थे, the dream that you had, you still believe in that dream. Now that is success. Now it's a relative term. And from people's point of view, yes, you're very successful, happy, yes, you must be having the greatest life ever, of rich and famous, as you say. But at the end of the day, every human being go th- goes through same exact problems as a rich man or a poor man or a powerful man or a weak man. So I think that is very relative.
हाय, वो भी स्ट्रगल कर रही है, तुम भी स्ट्रगल कर रहे हो। शुक्र है मैं स्ट्रगल नहीं कर रही, मैं तो बस इंतज़ार कर रही थी थोड़ी देर पहले तक कि कोई आएगा और तुम आ गए अली।
अच्छा मुझे बताओ कि दुनिया भर में रॉक स्टार्स के बारे में एक परसेप्शन होती है कि रॉक स्टार्स की ज़िंदगी में सेक्स, ड्रग्स और मनी बेतहाशा होता है।
Mm-hmm.
How true is that?
I think it's quite true.
मुझे बताओ कि what kind of relationship do you have with Winnie? She is one of my favourite models by the way.
At this point, there's no relationship. I mean, we are not even talking terms, so that's, that's the case.
God, एक तो इन दोनों का समझ नहीं आता, इन दोनों का बिल्कुल समझ नहीं आता Tehmina. One minute they're best of friends and the next minute they're just not talking to each other. But she's been a constant in your life.
Well, I mean, uh, it's relative again. <laughs> I don't know where were you looking my life from.
असल में शायद हो ये गया है।
Yes, if you, if you, if you look, if you, if you're using that angle, if you're using that angle, sure, she's very relative. Uh, but you know, we haven't been in touch with each other for the last 5 years or so. So I think it's just media which needs to create story. Why don't you create another story with another girl? You know, I'm kind of bored of that old 7-year-old.
हाँ, looking for another girl, somebody looking for another girl.
I mean, I said, uh, a, uh, a girl, not a begum, please. <laughs> There's a difference. I mean, I, I mean, I guess preferences, personal preferences. Uh, but yes, she is.
But I think she's very beautiful.
But, uh, I
हाँ
देखो अली, तुम्हारी उम्र में,
mean, not my cup of tea.
हाँ
तुम्हारी उम्र में बेगम की ही ज़रूरत है। मेरा एक्सपीरियंस भी ज़्यादा है, उंगली पकड़ के रास्ता दिखाऊंगी, सीधे रास्ते पे रखूंगी।
चक्कर ये है कि बात सिर्फ इतनी है, बात सिर्फ इतनी है कि you're too much woman for me to handle. That's the only problem.
And I will take that as a compliment.
Yes, you should.
I should not, Tehmina.
You shouldn't take.
हाँ
You shouldn't take that any other way. I like the wow wow effect. <laughs> And my life is sort of wow, wow, wow. That's great, you know, glitter.
अच्छा, coming back to your music, मुझे बताओ कि तुम लोग, जुनून वाज अ फिनोमेना, बहुत बड़ा, बहुत सक्सेसफुल, माशाल्लाह। आप बोलेंगे स्ट्रगल की थी, लेकिन मैं कहती हूँ, दुनिया कहती है जुनून was very successful. Then you guys split up, you went your way, Salman went his way, Brian went his way. Uh, why did you guys decide to split ways?
Because there are too many ways. <laughs> That's the problem, you know, in life, you just find, oh, there's so many ways to go. Where should I go? Where should I go here? Should I go here? And then, uh, for about 15 years or 16 years or so, you try to keep the dream together, intact. Or your my dream is your dream and your dream is mine. It's like in any other relationship also. Father, son, uh, husband, wife, um, any, any other relation, human relationship. People try to keep their, uh, relationships and their ways and if the way they grow up. So they want to grow with each other. I mean, you can try. I mean, if it happens, it's great. If it doesn't, then nothing you can do about it. So we were very adult about it because 15 साल बहुत time होता है. And I think after 15 years or so, my priorities changed. Their priorities obviously changed. They live in America, both of them. For me to like keep a relationship going, uh, a remote control relationship through the internet or the email or flying, uh, on the drop of the hat to America, it, was, it wasn't working out for me anymore. I was sick of traveling. Uh, I was sick of having no actual musical relationship with the people that you, they're living across seven seas. तो मैंने कहा कि यार ये, uh, obviously it's not fulfilling for me, uh, in the sense musically. Uh, bands, musicians are musicians and bands as long as they play music.
If they if they become uh, कि आपके लॉरल्स आपकी सक्सेस इतनी ज़्यादा है, वाह जी वाह ali azmat साहब आ गए, क्या लिशकती भी टिंड है इनकी माशाअल्लाह। तो I mean you can't live on that alone. You can't कि जी ali azmat है तो अगर आप म्यूजिक नहीं बजा रहे तो फिर आप ali azmat Salman Ahmad जुनून नहीं है। तो my point was कि because of the physical distance that became apparent that we couldn't be uh, together anymore, or come to America for 3 months and record an album. It wasn't, uh, it wasn't uh, a choice anymore. I just didn't want to go through that, be displaced in another country, recording music, which is which I'm not feeling comfortable with. So it's a lot of other things. So I had to do music differently in a different environment with a different frame, frame of mind.
भाई कितनी अच्छी बातें करते हो Ali. He was talking about relationships. तुम्हारे
I wasn't talking about relationships. You were talking about relationships.
नहीं, तुमने भी बैंड के अंदर रिलेशनशिप का जिक्र किया और तुमने बोला पंद्रह साल बहुत लंबा अरसा होता है, रिश्ते टूट जाते हैं।
हाँ, अच्छा, relationships. Sorry, आप बहुत
तुम्हारा कितना पुराना रिश्ता है पीएमएल नून के साथ?
मेरा तो, मैं तो पैदा ही इसमें हुई हूँ पार्टी में, पीएमएल में।
तो क्या तुम समझती हो जिस तरह इसने बोला कि रिश्ते टूट जाते हैं फिर नए रिश्ते बनने चाहिए, क्या हम सोचें कि तुम्हारा रिश्ता भी टूट सकता है और कोई नया रिश्ता बन सकता है?
किसके साथ रिश्ता आप जोड़?
जैसे चंदी का रिश्ता टूट गया, पार्टी बदल ली उसने।
नहीं, मेरा रिश्ता नहीं टूट सकता, क्योंकि ये बड़े सोच समझ के मैंने डिसीजन ली थी।
तुम्हें सियासत में कितनी दिलचस्पी है अली?
um, इतनी जितनी एक uh, मेंढक को रेगिस्तान से होती है।
हाय, ये तो बड़ी अजीब सी बात कर दी। क्या रेगिस्तान में मेंढक भी होते हैं?
<laughs> मेरा
हाय, मुझे तो नहीं पता था। आज तहमीना हम्म
जो इनकी पोजीशन है सियासत के बारे में, मेरी यही पोजीशन है म्यूज़िक के बारे में।
म्यूजिक के बारे में। <laughs>
<laughs> So you are doing an excellent job.
लेकिन सियासत और मौसीकी की तरफ जब देखते हैं तो उनमें एक चीज़ मुश्तरक है, वो घराने। जो सियासत में भी नस्ल दर नस्ल गद्दी चलती है, मौसीकी के घरानों में भी नस्ल दर नस्ल गद्दी चलती है।
Yes.
Do you think ये अच्छी बात है कि नए चेहरों का आना ज़रूरी है?
देखें जी, ये चीज़ कमिटमेंट के साथ होती है। ये ना म्यूज़िक आप किसी में फोर्स कर सकते हैं, ना सियासत किसी में डाल सकते हैं।
हम्म
अब मेरे दो बेटे हैं, उनमें से एक सियासत में इंटरेस्टेड है, एक नहीं है।
हम्म
फोर्स नहीं कर सकते। He has a strong commitment to music. I have a strong commitment for the politics of my country.
Hmm hmm
And I think that is the way we should continue.
And I have a strong commitment. God, इस फोन को भी अभी बजना था। Can you just excuse me for a second? Hello, कौन बोल रही हैं? तहमीना? तहमीना तो मेरे सामने बैठी है। The other Tehmina? Oh I see, Tehmina Durrani बोल रही हो।
<laughs>
नहीं, Tehmina Anees. No, Tehmina Khar. What? Most certainly no. Ah, Tehmina Sharif. I guessed it finally. I'm very proud of you. कैसी हो?
Look at him.
अक्सर कहा जाता है कि मर्दों के सर के बाल बीवियों की वजह से झड़ जाते हैं। भाई तुमने तो कमाल ही कर दिया, मियाँ तो मियाँ, जेठ के सर पर भी बाल उगा दिए। हाँ, अच्छा बताओ फोन क्यों किया?
माय फ्यूडल लॉर्ड का सीक्वल लिख रही है। <laughs> अच्छा, मुझसे टाइटल की सजेशन लेनी है? जानी, तुम ऐसा करो कि तुम माय फ्यूडल लॉर्ड के पार्ट टू का नाम रखो माय फाउंड्री ओनर। अच्छा लगा ना? I am so glad I could be of help. हाँ, उर्दू टाइटल का भी पूछना है। क्या नाम था तुम्हारी पहली किताब का? हाँ हाँ, मेंढा साईं। ऐसा करो, उसका नाम कर दो जिद्दी लोहार। हाँ, अच्छा लगा ना? कल कला को संगीता से कहकर फिल्म भी बनवा दूंगी। क्या कहा? संगीता को नहीं जानती? नेवर माइंड डार्लिंग। अच्छा, मुझे इजाजत दो, तहमीना आई बैठी है। I have to attend to her. हाँ, कौन सी तहमीना? भाई tehmina daultana। क्या करती है भाई? जागीरदार है, बिजनेस वुमन है और पार्ट टाइम सियासत भी कर लेती है, तुम्हारे मियाँ की तरह। क्या कहा? वो तो फुल टाइम मोहब्बत करते हैं। Now don't make me jealous Tehmina. मेरी तन्हाई का यूं मजाक ना उड़ाओ। खुदा हाफिज। She got me all depressed. I'm so sorry. I'm so sorry. अच्छा मुझे बताओ कि तुम
You want to take some time to cry it off?
नहीं, तुम बैठे हो ना, क्राई कैसे करूंगी? अच्छा, तुम शादी में नहीं गई
कहाँ पर?
शहबाज की?
नहीं, उन्होंने मेरा ख्याल है अपनी अलहदा ही कर दी, कोई ऐसी शादी बड़ी शादी नहीं थी।
अच्छा, वैसे हम टिन की बात आपने की तो मुझे याद आया, you know, people who are bald on the top are sexy and people who are bald on the back think too much, and people who are bald on the top and the back think they are sexy, but Ali, you're bald all over. मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा कि मैं तुम्हारे बारे में क्या सोचूं। God, sexy as hell.
आप जैसा भी सोचें, लेकिन जैसा आप सोच रही हैं वैसा हो नहीं सकता। <laughs>
<laughs> Oh. Ali, मुझे कभी अंडर एस्टिमेट ना करना और कभी चैलेंज ना करना। तुम्हारा हर चैलेंज कबूल कर सकती हूँ क्योंकि मैं begum nawazish ali कुछ भी कर सकती हूँ।
मैं इस बात को मानता हूँ और एहतराम करता हूँ। That's why I'm trying to cut down on making claims.
Cut down?
I know claims. I'm no claims. You win, hands on.
No, no, I want you to make all the claims. I want you to make all the claims.
<laughs> You win, hands on.
अच्छा, मुझे बताओ कि बचपन कैसा था तुम्हारा?
बचपन बहुत इंटरेस्टिंग था। I grew up in Lahore और लाहौर का जो उस वक्त बेसिक एक कल्चर था, we became that and then we realized that we've outgrown that culture and need to get out. And I think I left Lahore when I was eighteen, eighteen years old, for sure.
तुम्हारे ज़ौक के ऊपर थोड़ा सा शक होने लगा है मुझे अली।
I was never known for my ज़ौक़.
जो चीज़ पसंद आनी चाहिए वो पसंद नहीं आती।
I was never known for my ज़ौक़. I mean, you must have heard it. <laughs> ज़ौक़. <laughs> I was always known for my shock, not my zock. <laughs>
That's a naughty statement. That's almost like a confession.
It is. It is.
<laughs> अच्छा, tell me about the music industry.
<laughs>
हमारे मुल्क में और कुछ तरक्की करे ना करे, लेकिन हमारे मुल्क में हमारी जो पॉप म्यूजिक इंडस्ट्री है, thanks to people like Ali Azmat, बहुत तरक्की कर रही है।
I, I almost think it's a diseased society, you know, where a man, uh, a, a man and a man is supposed to hold hands, but a man and a woman can't ho- hold hands.
Hmm hmm
So it's a, it's a, it's a kind of diseased thinking that you also have in, on a level of our families, uh, the people that we meet, the people we're related to, the people we love or hate, the people we interact with. It's, it's a, it's, it's a Pakistani society, and it's a, it's a kind of thing which is still confused. Uh, and people can't find any way out, out of it. And I see that a lot. मैं कराची शहर में जब भी वापस आता हूँ तो मुझे पता है कि जो आसपास मिलने वाले लोग होते हैं वो हर वक्त एक किसी किस्म की डिप्रेशन में, एंग्स्ट में रहते हैं। तो मेरा उनसे सवाल होता है कि यार क्या प्रॉब्लम क्या है तुम लोगों को? वो ये कहते हैं कि कुछ करने को नहीं है यहाँ पे, there is nothing to do, और there is certain ways that our society become that things that you could do on streets of London and streets of Paris or streets of New York, you cannot or you shan't even dare to think about doing those things in your own country, which, which includes just taking a simple walk to a next Khoka and getting a Coke for yourself. Mm. You can do that in England, get a, go out to Edgware Road and get a shawarma, mm. but you won't do that in Pakistan, walk to Boat Basin mm. to get yourself a shawarma. So th- these are kind of things that we are, we don't have. And this is the most normal pleasure of life, of to be able to walk, uh, to be able to go, uh, to a film house.
Excuse me, why don't you do it?
I do it, I do it, but I think the people, uh, of this country, they don't do it because they think यार नहीं यार बाहर कैसे निकल सकते हो यार। आ, आप, मैं आपको बता रहा हूँ ना कि एक मेंटल ब्लॉक है।
क्यों नहीं? नहीं, but you don't have to.
This,
I mean, I, I personally feel whatever I've always any हाँ, मेरा मतलब है
no, we don't have to do a lot of other things also. That's not my point, but I'm saying what happens is that that's the fact that
हाँ.
But I agree with Tehmina on that.
people don't.
और तहमीना की अच्छी बात यह है कि Tehmina is a very courageous woman. और मुझे अभी भी याद है कभी कभार बहुत ख़तरनाक स्टेटमेंट्स भी दे देती है। Your statement about Golda Meir, you said कि she was your ideal and you thought that you'd like, you said that you'd like to do for your country what she's done for her country.
Hmm. No, uh, I did not say she was my ideal, but I said in New York, कि Golda Meir, she came to New York, she used to come to U- United States and tell the Jews over here, come on, help your country.
Hmm.
I'm saying exactly the same, that please help Pakistan because your country needs you.
अच्छा जल्दी से बताओ शादी कब करोगे?
हाय शादी, आपने कोई रिश्ता देखा मे-, मेरे लिए?
अब लगता है देखना ही पड़ेगा।
देख लें मेरे ख्याल से, क्योंकि अब जो भी इंसान मुझे, आ, मेरी वालदा भी बहुत पूछती हैं कि शादी
हम्म चलो हम दोनों मिलके देखेंगे। ठीक है, इसकी शादी करवाते हैं, इसके
बिल्कुल।
कराओ, तो मैं उनको कहते हैं आप ढूंढ लें खुद ही, बेसिकली
सारे फैंस बड़े खुश होंगे। हाँ नहीं, हम ढूंढेंगे, तहमीना और मैं ढूंढेंगी। और Tehmina,
बिल्कुल जी।
best of luck.
before I call it a night here and we proceed for dinner, my last question to you.
तुम्हारे ख्याल में इस वक्त हमारे मुल्क को सबसे ज़्यादा ख़तरा किस चीज़ से है?
हमें सबसे ज़्यादा ख़तरा अपने इंस्टीट्यूशंस ना होने से है, अपने जमहूरी सिस्टम को स्ट्रेंथन ना करने से है। हमें सबसे ज़्यादा ख़तरा अंदरूनी ख़तरा है, क्योंकि जब आप अंदर से कमज़ोर हो जाते हैं तो बाहर से फिर किसी के आना कोई मुश्किल काम नहीं होता। और ये एक सिंपल स्टेटमेंट नहीं है जो आपके नेबर ने कहा है कि आप उनके इर्द गिर्द फेल्ड स्टेट है। We are not a failed state, but we are heading towards it. It is better that we open our eyes और हम अपने आप को बचा लें, क्योंकि अगर हमने अपनी आंखें बंद रखी और और इस वक्त जो इतना बड़ा एक इतना बड़ा क्राइसिस हुआ इस मुल्क में जो ज़लज़ले ने लाया है, उसको अभी तक हम मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। हम इस वक्त बहुत मुश्किल हालात में हैं। अल्लाह हमें बचाए।
जानती हूँ मुझे इस वक्त सबसे ज़्यादा ख़तरा किससे है? इससे है। <laughs> खाने में क्या पसंद करते हो?
खाने में आ, कुछ भी घर का खाना। बेसिकली पंद्रह साल से अठारह साल से मैं घर से बाहर रह रहा हूँ अकेला, तो पहले आठ दस साल जो थे वो इतना खाना बाहर से खाया कि अब बाहर जाने का दिल नहीं करता, और घर का खाना दाल रोटी चावल आलू गोश्त।
ये भी घर है, रात भीग रही है, भूख भी लग रही है, क्यों ना चल के खाना खाएं।
आइए ज़रूर।
मुझे यकीन है कि आज मेरे ड्राइंग रूम में ali azmat को देखकर, tehmina daultana को देखकर आप सबको बहुत खुशी हुई होगी। मैं begum nawazish ali इस वक्त अली के साथ और तहमीना के साथ <laughs> वहाँ जा रही हूँ। काश के आप भी मेरे साथ वहाँ आ सकते, लेकिन क्या करूँ, मजबूरी है। आपसे इजाज़त चाहूँगी अगले हफ्ते तक के लिए। अगले हफ्ते मैं begum nawazish ali फिर पेश होंगी आप सबकी खिदमत में दो बहुत ही अच्छी शख्सियात के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और मुझे बहुत ज़्यादा याद ना कीजिएगा। खुदा हाफिज़। नवाजिश।